पहले हमने गैस ऑन करना है, गैस में एक कढ़ाई बिठाना है और कढ़ाई गर्म होने के बाद उसमें एक बड़ा चम्मच गाय का प्योर घी डालना है। अगर आपके पास गाय का प्योर घी नहीं है तो आप अलग सा घी भी डाल सकते हो। अगर गाय का प्योर घी है तो वो सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है और टेस्ट के लिए भी बहुत अच्छा है। तो हमने साइड में प्याज दो मीडियम साइज़ के लंबे लंबे काट के रखने हैं और हरी मिर्च भी लंबे लंबे काट के रखने हैं। और हरी मिर्च आप तीखे जितना खाना है आपको उस अकॉर्डिंग हरी मिर्च रख सकते हैं। अगर ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है तो आप कम हरी मिर्च भी रख सकते हो, क्योंकि इसमें हमने कोई मसाला नहीं डालना है तो हमने ज़्यादा हरी मिर्च ले रखी है। अगर मसाला नहीं डालोगे तो थोड़ा तीखा आएगा तो ज़्यादा टेस्ट आएगा। हमें कढ़ाई में घी को मैश होने देना है, पूरा मेल्ट होने देना है। जैसे कि आप देख रहे हो घी मेल्ट हो रहा है। हमें दो मीडियम साइज़ का टमाटर काट के रखना है। फिर हमने वो गरम घी में प्याज डाल देना है जो काट के रखे थे। फिर उसे चलाना है। फिर हमने जो हरी मिर्च काट के रखे थे वो भी डाल देना है उसमें। फिर उन दोनों को अच्छे से मिलाना है। मैं फिर से बता रही हूँ आपको, अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है तो आप कम हरी मिर्च भी यूज कर सकते हो। जैसे कि आपको मैं बता रही हूँ कि ये जो रेसिपी है हमने बनाना है देसी चिकन से। अगर आप ब्रॉयलर ले रहे हो तो उससे भी बना सकते हैं आप। हमने बना रहे हैं देसी चिकन से, तो हमने देसी चिकन ले ली है 200 ग्राम, जो हमने धो कर रखना है साइड में। उसका पानी निकाल कर एक छन्नी के ऊपर रखना है, जो कि हमने पहले से रख कर रखे थे।
गैस को अब आप हाई फ्लेम में ही रहने दो। फिर हमने उसमें हल्दी पाउडर आधा चम्मच डालना है। फिर जो देसी चिकन हमने धो के रखे थे, वो देसी चिकन उसमें डाल देना है। फिर उसे चलाना है, अच्छे से मिलाना है चारों तरफ़ से। फिर हमने उसमें डालना है नमक, स्वाद अनुसार डालना है उसमें नमक। नमक डालने के बाद हमें उसे अच्छे से मिलाना है चारों तरफ़ से। आप ये रेसिपी घर पे श्योर ट्राई कीजिए, क्योंकि ये रेसिपी बहुत हेल्दी है, क्योंकि इसमें कोई मसाला नहीं पड़ेगा। देखिए हमने ढक दिया उसे चला के, तो पाँच पाँच मिनट में हमें उसे चलाना है। तो देखिए ये हमने नींबू काट के रखे हुए, इस चिकन के अकॉर्डिंग हमने एक वन एंड हाफ़ नींबू लिए हैं। तो उस नींबू का हमने जूस निकालना है, उसका जूस निकाल कर उसका बीज को छान देना है और उसका जूस अलग अलग से रखना है बन्नी में। देखिए हमने लाल मिर्च डाली है। लाल मिर्च डाल के हमने फिर से उसे चलाना है। फिर हमने उसे ढकना है। फिर पाँच पाँच मिनट में उसे ऐसे ही चलाते रहना है आपको। फ्लेम हाई ही होगा, मीडियम लो कुछ भी नहीं, वो हाई ही रखना है आपको, क्योंकि हमने पाँच पाँच मिनट में उसे चलाना है। फिर देखिए हमने वो जूस लेमन का जो निकाल के रखे हुए हैं और टमाटर रखे हुए हैं। जूस और टमाटर का जो खटास वो उसमें जाएगा तो उसका टेस्ट कुछ ज़्यादा ही अलग ही आएगी।
तो देखिए हमने टमाटर डाल दिए हैं। टमाटर डालने के बाद हमने उसे फिर से ढक्कन लगा दिया। टमाटर को पकने देना है। फिर हमने साइड में एक पैन में पानी गरम करने के लिए रख दिया, क्योंकि इसमें गर्म पानी आपको डालना है। तो उसको पकना, पकने देना तक जितना पानी आपको क्वांटिटी चाहिए उतना पानी आपको गर्म करना है, ना ज़्यादा ना कम, क्योंकि उसको पकना भी है चिकन को। चिकन को अच्छी तरह पकने के लिए जितना पानी आपको चाहिए उतना पानी आपको गर्म करना है साइड में। टमाटर को देखिए अच्छी तरह मैश होने देना है। ये मैश हो रहा है टमाटर। फिर आपको, आपने जो गर्म पानी रखे थे उसको बंद कर देना है और साइड में रख देना है। टमाटर को अच्छी तरह मैश कर देना है, पूरा टमाटर मैश होना चाहिए। देखिए जैसे कि आप टमाटर मैश हो गया, उसमें जो लेमन का जूस निकाल के रखे थे हमने वो जूस डाल देना है। फिर जो हमने गर्म पानी रखे थे वो गर्म पानी को उसमें डाल देना है। फिर उसे चलाना है आपको अच्छी तरह चारों तरफ से। उसमें उबाल आने तक आपको उस, उसको वेट करना होगा। देखिए हमने कम पानी दिया था इसलिए थोड़ा और गर्म करके पानी डाल दिया उसमें, क्योंकि चिकन को अच्छी तरह पकना भी है। देखिए उसका कलर भी बहुत टेस्टी कलर आ रहा है, आप देख सकते हो कलर कितना कलरफुल आ रहा है पूरा। ये दिखने में भी जितना टेस्टी है उतना खाने में भी उतना पक्का टेस्टी है। तो आप लोग घर पे इसे ट्राई कीजिए। तो आपको जैसे कि हरी धन धनिया पत्ता आपको काट के रखना है।
साइड में, वो लास्ट में देना है आपको। जैसे देखो हमने हाई लो लो फ्लेम करके पकने देना है उसे, फिर ढक्कन दे के देखो उसका पक गया है वो। तो पकने के बाद उसे धनिया पत्ता दे के गार्निश करना है। गार्निश करने के बाद उसे गरम गरम परोसना है। और आप लोग इसे घर पे ट्राई कीजिए, बहुत टेस्टी और हेल्दी है। और आप हमें बताना कमेंट सेक्शन में कि कैसा लगा ये रेसिपी।